जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो आपको खुद से ज़्यादा चिंता अपने बच्चे की रहती है कि अंदर पल रहा बच्चा सुरक्षित तो है, वहाँ पर उसको कोई खतरा तो नहीं है, मुझसे कोई ऐसी गलती तो नहीं हो जाएगी जिससे उसके विकास में कोई रुकावट आए, मैं डाइट में अच्छा ध्यान तो रख रही हूँ ना, मैं ऐसा कोई काम तो नहीं कर रही हूँ जिससे उसको कोई हार्म हो सकती है, उसको कोई चोट हो सकती है। ये पूरा दिन दिमाग में चलता रहता है और हम चाहते हैं कि अपने बच्चे का विकास अच्छे से होता रहे, उसका वजन अच्छे से बढ़ता रहे, उसका मेंटल ग्रोथ अच्छे से होता रहे, तो उसके लिए हम पॉसिबल हर एक काम करते हैं। अब कभी-कभी ये होता है कि हमसे कुछ ऐसी लापरवाही हो जाती है जिसके चलते अंदर पल रहे बच्चे को नुकसान होने की संभावना बढ़ जाती है, या फिर हमारी बॉडी हमें कुछ सिम्टम ऐसे बताती है जिसको हम अवॉइड कर देते हैं कि ये तो नेचुरली सबके साथ होता है, हम वो सिम्टम को देखते नहीं, ध्यान नहीं देते हैं और उसके ऊपर काम नहीं करते, जिसके चलते अंदर पल रहे बच्चे को वहाँ पर नुकसान होता है और कभी-कभी हमें उसका सामना भी करना पड़ता है। तो ऐसे में कौन ऐसे सिम्टम है, कौन से ऐसे तीन साइन है जो बॉडी आपकी आपको बताएगी कि अंदर बच्चे जो है उसको कुछ ना कुछ खतरा है। यदि आप वो पहचान लेंगे तो बच्चे को वो खतरा नहीं होगा और आगे उसकी ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाएगी, तो वहाँ पर कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। तो ऐसे कौन से तीन साइन है और आपको किस तरह से उसका ध्यान रखना है वो इस video में हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं फ्रेंड, तो आखिरी तक जुड़े रहिएगा। यदि video अच्छा लगे है तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और Garbh Guru को Subscribe करना नहीं भूलना है, क्योंकि ऐसे ही नए नए वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, कौन से ऐसे लक्षण है जो बताता है बच्चा अंदर खतरे में है। सबसे पहला सिम्टम है वेट गेन। बच्चे का वेट गेन नहीं हो रहा है, बच्चे का विकास अच्छे से अंदर नहीं हो रहा है, वो सबसे पहला सिम्टम है। और वो आप ट्रैक कर पाते, वो देख पाते हैं। जी हाँ, आप उसको कैसे ट्रैक करेंगे? आप उसको सोनोग्राफी की मदद से चेक करेंगे। सोनोग्राफी जब आप कराएंगे तो वहाँ पर दो तरह की ईडीडी आपको मिलेगी। पहली ईडीडी होगी ईडीडी बाय एलएमपी, यानी कि आपकी जो लास्ट पीरियड की डेट है उसके ऊपर से एक डेट आपको दी जाएगी कि इस डेट पे आपके बच्चे की डिलीवरी हो सकती है। और उसी तरह से यूएसजीडीडी रहती है, जो आप जब जब सोनोग्राफी कराएंगे तब तब उसमें देखा जाएगा, बच्चे का वहाँ पे विकास मेजर किया जाएगा, उसका वजन किया जाएगा, उसके ऊपर से एक डेट आएगी कि इस डेट पे बच्चा डिलीवर हो सकता है। अब एलएमपीडीडी और यूएसजीडीडी ये दोनों साथ में चलनी चाहिए, उसके बीच में आठ दस दिन का गैप हो तो चल जाएगा, लेकिन यदि वो दोनों में गैप ज़्यादा है, कभी-कभी मैंने देखा है कि वहाँ पर एक महीने का गैप होने पर भी लेडी कोई एक्शन नहीं लेती, वो ऐसा मानती है कि इसको शायद पता भी नहीं होता है और कभी-कभी doctor भी एक्शन नहीं लेती। तो आप अपना सोनोग्राफी अच्छे से चेक कीजिए, उसमें देखिए कि सोनोग्राफी की जो ईडीडी है वो आपकी एलएमपी की ईडीडी से मैच हो रही है या नहीं हो रही है। यदि वहाँ पर दोनों मैच नहीं हो रही है तो आपको प्रोटीन इंटेक बढ़ा देना चाहिए, लेफ्ट लेटरल साइड में आपको सोते रहना चाहिए, अच्छे से मेडिसिन आप सॉरी अच्छे से मेडिसिन आपकी सेट होगी इस तरह से, जिससे बच्चे का विकास तेजी से बढ़ने लगेगा और जो बीच का गैप है वो फुलफिल हो जाएगा, तो वहाँ पर बच्चे को कोई दिक्कत नहीं आएगी। दूसरा रहता है आपका वेट भी बढ़ना चाहिए। हर महीने एक या डेढ़ किलो जितना वेट आपका बढ़ता है pregnancy के दौरान, यदि आपका वेट भी स्टेबल हो गया है तो भी आपको प्रोटीन इंटेक बढ़ानी चाहिए, अपना विटामिन लेवल अच्छा करना चाहिए, डाइट अच्छे से सुधार लेना चाहिए जिससे आपका वेट अच्छे से बढ़ता रहे। तो वेट मैनेजमेंट अच्छे से pregnancy के दौरान आपको ध्यान रखना है, अपना भी और बच्चे का भी, जिससे बच्चा सुरक्षित है या नहीं वो आप पता लगा सकते हैं। दूसरा पॉइंट रहता है फीटल मूवमेंट। बच्चा एक बार वहां पर पांचवा महीना एंड या छठा महीना शुरू होने पर हिलचल करने लगता है। कभी-कभी किसी किसी लोगों को पांचवें महीने के स्टार्टिंग में, किसी को छठे महीने के एंड तक वहां पर हिलचल शुरू होती है, तो वो नॉर्मल है। लेकिन एक बार बच्चा हिलचल करने लगता है, मूवमेंट करने लगता है, उसके बाद उसकी मूवमेंट डेली वहां पर बनी रहनी चाहिए। वहां पर यदि आपका आठवें महीने के पहले का समय है तो बच्चा पूरे दिन में अनलिमिटेड टाइम, आप गिन नहीं सकते उसकी उतनी बार वो मूवमेंट करता है, थोड़ी थोड़ी देर में वो मूवमेंट करेगा, पूरा घूम जाएगा इस तरह से। लेकिन यदि नौवां महीना स्टार्ट हो चुका है तो बच्चे की मूवमेंट कम होकर सिर्फ और सिर्फ दस या बारह बार रह जाएगी। यदि दस से भी कम होती है तो आपको वहाँ पर चिंता करनी चाहिए। यदि दस से कम रहती है मूवमेंट तो बच्चा अंदर सुरक्षित नहीं है, ये हम मान सकते हैं। बच्चे का अंदर का पानी कम है या बच्चे की वहाँ पर जो कैल्सिफिकेशन उसके प्लेसेंटा में हो गई है जिसके चलते उसको पोषण कम मिल रहा है, या फिर वहाँ पर उसकी जो मूवमेंट है, उसकी जो हार्ट बीट है वो हमें चेक करनी चाहिए, वो कम तो नहीं हो गई है, उसका रिस्पॉन्स कम तो नहीं हो गया, वो हमें चेक करना चाहिए और वो सोनोग्राफी की मदद से आप इजीली चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से बच्चे की मूवमेंट आपको ट्रैक करती रहनी चाहिए। थोड़ी सी भी कम मूवमेंट हो तो आप कोई भी स्वीट खा लीजिए, चॉकलेट खा लीजिए, पेड़ा खा लीजिए, कोई भी स्वीट खा लीजिए, कुछ ना हो तो एक गिलास आप दूध पी लीजिए मोरस वाला। तो इस तरह से यदि आप करेंगे तो आपके बच्चे की मूवमेंट बढ़ जाएगी। मीठा खाने के बाद बच्चे की मूवमेंट बढ़ जाती है, कुछ भी खा लो आप तो उसके बाद बच्चे की मूवमेंट बढ़ जाती है, सोने के बाद बच्चे की मूवमेंट बढ़ जाती है, कुछ भी करने के बाद भी बच्चे की मूवमेंट नहीं बढ़ती है, ये सब आपने फॉलो किया लेकिन बच्चा रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है तो आपको वहाँ पर थोड़ी सी चिंता करनी चाहिए। यदि बहुत देर तक बच्चे की मूवमेंट नहीं हो रही है तो सोनोग्राफी से चेक भी करते रहना चाहिए कि बच्चा अंदर सुरक्षित तो है ना। और तीसरी साइन है ब्लीडिंग या फिर पानी का निकलना। यदि आपको वहाँ पर थोड़ा सा भी ब्लीडिंग आ रहा है या ज़्यादा मात्रा में यूरिन के जैसा पतला पानी निकल रहा है तो वो बच्चे की थैली फूट जाने का सिम्टम है। यदि आपको ब्लीडिंग दिखे या पानी दिखे, यदि थोड़ा थोड़ा पतला पानी आ रहा है जिससे सिर्फ पेंटी गीली होती है तो चिंता करने की जरूरत नहीं, वो पानी वहां पर बच्चे की सुरक्षा के लिए, ताकि बच्चे को इन्फेक्शन ना लग जाए। या फिर आपको इन्फेक्शन हो, खुजली, इरिटेशन, नीचे गाढ़ा येलो कलर का या ग्रीन कलर का पानी आ रहा है तो भी आपको इन्फेक्शन की भी ट्रीटमेंट करवानी चाहिए, वरना अर्ली डिलीवरी या अर्ली पहले तीन महीने में इन्फेक्शन है तो अर्ली मिसकैरेज के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो इस तरह से आप अपने बच्चे का ख्याल रख सकते हैं अपने सिम्टम को ऑब्जर्व करके। इसमें से भी कुछ क्वेरी हो, कुछ कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं या Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे क्यू एन एल सेशंस होते रहते हैं तो जल्दी से आंसर मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और अभी तक Garbh Guru को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.